नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. Kumbh rashi वालों को अगर धन कमाना है तो अपनी कुंडली की चंद्रमा की स्थिति को देखना चाहिए। कहीं चंद्रमा राहु के साथ तो नहीं है, केतु के साथ तो नहीं है, या शनि के साथ विष दोष तो नहीं है, या नीच का नहीं है, क्योंकि चंद्रमा का लिंक धन के साथ बना होता है और सबसे ज़्यादा साढ़ सती में चंद्रमा को ही शनि प्रभावित करता है, क्योंकि जो भी साढ़ सती की गणना होती है वो चंद्र राशि से ही देखी जाती है और आपके मन को प्रभावित करता है। चंद्रमा की स्थिति अगर आपके lagan chart में कमज़ोर है तो चंद्रमा के उपाय के द्वारा आप अपनी फाइनेंशियल स्थिति को इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। हम राहु, केतु और शनि पर तो ध्यान देते हैं, लेकिन अगर आपका चंद्रमा कमज़ोर है तो आपको धन प्राप्ति करने में काफ़ी बाधाओं का सामना करना पड़ता है, क्योंकि चंद्रमा एक स्पीडी प्लेनेट है जो कि ढाई दिन में ही राशि परिवर्तन कर लेता है। वो चंद्रमा का एक लिंक जो है वो भगवान शंकर के साथ भी माना जाता है। आपको मालूम ही है कि इस समय कुंभ राशि पर जो साढ़ सती चल रही है और उनका चंद्रमा छठे भाव का लोड होता है, जो कि कंपटीशन का भी होता है, शत्रु रोग भाव का भी होता है और शनि की दृष्टि भी उस पर पड़ रही है। अगर आपका चंद्रमा lagan chart में कमज़ोर है या वीक है तो आपको धन प्राप्ति में बहुत बाधा का सामना करना पड़ सकता है। आपको ज़रूर चंद्रमा पे ऊपर कंसंट्रेट करना चाहिए, कहीं ये अमावस्या को तो नहीं है, चंद्रमा की डिग्री कमज़ोर तो नहीं है, चंद्रमा कहीं राहु केतु के साथ ग्रहण दोष तो नहीं बना रहा, कहीं अस्त तो नहीं है सूर्य के साथ, अगर वृश्चिक राशि में है कहीं नीच तो नहीं है। चंद्रमा की शुभ स्थिति अगर जिसकी भी lagan chart में मजबूत होगी उसको धन प्राप्ति में बहुत ही फायदा मिलेगा। चंद्रमा सोलह कलाओं का संपूर्ण ग्रह माना जाता है और भगवान शिव के साथ इसका संपर्क भी माना जाता है, क्योंकि ये एक सौम्य ग्रह है, शुभ ग्रह की इसको उपाधि दी हुई है। और चंद्रमा जो है वो उसका दिन सोमवार होता है और सफ़ेद चीज़ों का ये स्वामी होता है। हमारे जल का भी जितना भी स्तोत्र है वो चंद्रमा से ही लिंक माना जाता है। इवन गंगा जल का भी लिंक चंद्रमा से माना जाता है। आपकी लिक्विड मनी का लिंक चंद्रमा के साथ माना जाता है। आपका ईशान कोण भी water element अगर कमज़ोर है तब भी चंद्रमा आपका वीक हो सकता है।
तो आपको कुंभ राशि वालों को, क्योंकि इस समय साढ़े साती चल रही है और हमें पता लगता रहता है कि कुंभ राशि वालों का जो ग्राफ है वो ऊपर नीचे काफ़ी चल रहा है। हफ्ते में दो दिन अच्छे रहते हैं, हफ्ते दो दिन ख़राब रहते हैं। आपको कई बार ऐसा फील होता है कि बहुत अच्छे दिन आ गए, फिर सडनली आपको ऐसा लगता है कि एकदम से सब कुछ ख़त्म हो गया। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं वो चंद्रमा के द्वारा प्रभावित होती हैं। तो मैं आप आज आपको चंद्रमा के कुछ उपाय देने जा रहा हूँ जिसकी वजह से आपको काफ़ी लाभ मिलेगा, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति अगर कुंभ राशि वालों की ख़राब है तो निश्चित तौर पे ही आपको धन प्राप्ति में इस शनि की साढ़े में बाधा सामना करना पड़ सकता है। आपको क्या करना है, एक तो भगवान शिव की उपासना जरूर करनी है और सोमवार को गंगा जल और कच्चा दूध भगवान शिव को शिवलिंग पर चढ़ाएं और माता-पिता के चरण जरूर छुएं। दूसरी बात यह है कि दूध का एक भरा हुआ गिलास अपने सराहने पर रख के उसको सुबह किसी कीकर की पेड़ के जड़ में डालना है। आप समझ गए, ये एक बहुत अच्छा उपाय माना जाता है जिसके द्वारा चंद्रमा शांत होता है। आप सोमवार के भी व्रत कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि आप पूर्णिमा जिस दिन होती है, आप जैसे नहाते हैं उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल के नहाएं तो आप देखेंगे कि आपके बॉडी का ऑरा जो है वो काफ़ी पॉजिटिव होना शुरू हो जाता है और आपको धन प्राप्ति के आपके जो साधन हैं वो आपके बढ़ने लग पड़ते हैं, चंद्रमा आपका मजबूत हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि आप जैसे मंदिर में जाते हैं तो वहाँ पर एक वहाँ पर चंदन का जो तिलक है वो माथे पर लगाएं, जिससे भी आपका चंद्रमा मजबूत हो जाता है। चंद्रमा के लिए आप कुंडली की जांच के दोबारा ही मोती पहने, क्योंकि मोती रतन जो होता है कई बारी मारक भी हो जाता है। और अगर आपका कुंभ लगन है तो आपके सिक्स्थ हाउस का लोड है, इसलिए मोती रतन आपको धारण नहीं करना है, उसके उपाय करने हैं। और चंद्रमा के मंत्रों का जाप भी आप सोमवार को रुद्राक्ष की माला से कर सकते हैं। कुंभ राशि वालों को अगर धन की प्राप्ति में बाधा आ रही है तो आप अपनी कुंडली में जांच कीजिए कि चंद्रमा आपका कमज़ोर तो नहीं बैठा हुआ है। अगर आपका कमज़ोर है तो उसके उपाय कीजिए, फिर देखिए आपका शनि आपके कैसे फल देगा, क्योंकि शनि चंद्रमा और सूर्य के साथ इसका लिंक माना जाता है। सूर्य राजा है और चंद्रमा रानी मानी जाती है। तो ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए और दोस्तों में भी शेयर कीजिए, क्योंकि जितना शेयर करेंगे उतना ही आपको भी अच्छा फल मिलेगा। नॉलेज शेयर करने से नॉलेज बढ़ती है। इसके साथ ही हम आपसे आगे लेते हैं। नमस्कार।